Hello everyone and welcome to the bank IQ मेरा नाम है तरुन और अब हम करेंगे data sufficiency का set number 3 तो देखते हैं इसमें questions क्या given है Okay, so first question क्या given है How are Rahul and Varun related to each other Okay, Rahul और Varun किस तरीके से एक दूसरे से relate करते है First statement में क्या दिया हुआ इस नम से बोला है कि Rahul's mother has two children Okay, Rahul की mother के two children है एक तो Rahul खोद होगा और एक और कोई होगा ठीके Charu is spouse of Varun who has no siblings चारू कौन है वो spouse है किसकी Varun की जो जिसका कोई भी sibling नहीं है इसका लग क्या है यहां तो वो आने सकता है ठीके अच्छा उसके बाद Rahul is married to Charu's only sister-in-law अच्छा और उसने कहला कि Rahul की शादी किससे हुई है Rahul is married to Charu's only sister-in-law Charu की इकलौती sister-in-law से मतलब क्या यह female होगा यह male होगा यह चीज सो confirm है ठीके और Charu की इकलौती sister-in-law है इसका मतलब क्या होगा कि R की एक बहन है Charu fine और इसकी शादी किसे हुई है और वरुन से हुई है ठीके तो यहां से मैं बता सकता हूँ ना क्या कि R किसे रिलेट करेगा वरुन से brother-in-law मतलब क्या है सिर्फ first से मैं answer को निकाल सकता हूँ यह चीज सो मैं confirm होगी ठीके second से बात करते हैं देखी उसने क्या बोला कि वरुन सिस्टर इस दी ओनली डॉर्टर-in-law आफ विनोद समदर आचा वरुन की जो सिस्टर है चीज़ है वो कौन है वो इकलौती डॉर्टर-in-law है मतलब कि इसकी शादी किसी के साथ हुई है डॉर्टर-in-law किसकी विनोद की मदर की किसकी है विनोद की मदर की तो विनोद यहां भी हो सकता है या फिर इसका एक भाई है या फिर बेहन है वो भी हो सकता है आगे उसने क्योंद कि विनोद है विनोद की कोई सिस्टर नहीं है विनोद's father has two children आचा और Vinod के father के दो children ने इसका वले एक चीज़ confirm है क्या कि इसका एक भाई और होगा ठीक है न ये चीज़ confirm है तो यहाँ से मैं Vinod को पता नहीं कर सकता हूँ Vinod ये भी हो सकता है और Vinod ये भी हो सकता है अगर Vinod ये दोनों होगा अब देखी यहाँ पर second में कहीं पर भी आपके पास Rahul का यूज नहीं है, you know यहाँ पर कहीं भी Rahul का यूज नहीं है, इसका मतलब क्या है, कि सिर्फ सेकंड से तो मैं आंसर को find out करी नहीं सकता हूं किसी भी तरीके से, ठीक है ना I hope यह चीज क्लियर होगी, तो इसका इन विच रवी इस स्टर्णिक होगी, उसने कहला कि रवी की जो स्ट्रेंथ है वो टॉप से 18 है, ओके हमें यह बताना है इसमें टोटल कितने है फाइन, तो देखिए, फर्स से इंफोर्मिशन का गए, मैंने उसने नहीं से बोला है तो यहाँ पर अगर आपके पास रवी है ठीक है, तो विक्रम यहाँ से 22nd होगा यहाँ से 22nd हो लगा है, इनकी बीच में 21 और होगी, तो यहाँ पर क्या आजाएगा आपके विक्रम आजाएगा, फिर भी अभी मैं तोटल नहीं बता सकता हूँ, वदलब यहाँ पर कितने लोगे अभी हम confirm तो बोली नहीं चकते हैं आपर इसलिए मैं यहाँ पर तोटल परसन तो नहीं निखाल सकता हूँ, ठीक है आचा, इसके बाद देखिए, इस नहीं बता सकता हूँ क्या, कि rank of विक्रम classmate of Ravie is 19th from the bottom of the class अचा, उस निकाला कि जो विक्रम की rank है ठीक है, second से हमें पता चल रहा है विक्रम की rank है जो की classmate है Ravie का वो 19th from the bottom है, 19th from the bottom है तो सिर्फ इस से भी मैं answer को find out नहीं कर सकता हूँ, लेकिन अगर मैं इन दोनों को जोडता हूँ, in that case देखिए यहां से bottom से इसकी rank पता चल जाएगी न, आपके बास कितनी है 19th है, अब आप total person यहाँ पर निकाल सकते है, ये प्लस ये, प्लस ये ठीक है, मतलब इसका right answer क्या हो जाएगा कि first और second इन दोनों को जोड़कर मैं answer को निकाल सकता हूँ ठीक है न, clear है, okay next question देखते है, देखिए, okay next question क्यागी विन उसने बुला है what is the distance between M and A, okay, M और A के बीच में distance कितना है, तो देखिए, first से क्या पता है न, उसने बुला है, कि a person facing north at M moves 6 meters straight to Q, वो अच्छा, उसने बुला कि उसके बाद, then he takes a right turn and moves 8 meters to reach B, अच्छा, अब वो यहां से right turn लेता है और 8 meters जाता है B पर पहुचने के लिए, ठीक है उसके बाद, then he takes a right turn from B and walks 9 meters to reach S, अच्छा, अब वो यहां से right turn लेता है और 9 meters जाता है, मतलब क्या 6 यहां ठीक है, और 3 यहां कहां पहुचने के लिए, S पर पहुचने के लिए, उसके बाद then takes another right turn and walks 12 meters to reach A अब वो यहां से फिर से एक right turn लेता है, और 12 meters जाता है, मतलब क्या, 8 यहां और 4 यहां ठीक है, कहां पहुचने के लिए, A पर पहुचने के लिए तो यहां से अगर मैं देखू, M और A के बीच में distance, मैं find out कर सकता हूँ, कहां, यह देखिए आपके पास यह कितना है, 3 है न तो यह distance कितना हो जाएगा आपके पास, under root 16 plus 9 मतलब 5 हो जाएगा, तो फर्स से मैं answer को निकाल सकता हूँ, ठीक है second से दिखते लेकि उसने के आपके आपके कि M is 10 meters somewhere southwest of B, अच्छा, M कहां पर है southwest में है somewhere to B, ठीक है उसके बाद Q is 10 meters somewhere to the northwest of Q Q कहां पर है somewhere to the northwest, ओके northwest, यू से, ठीक है which is 3 meters to the north of S U कहां पर है 3 meters to the north of S उसके आद A is 12 meters to the west of S A कहां पर है 12 meters to the west of S उसके आद B is to the east of Q B कहां पर है east of Q है तो दिखिए, ठीक है और जब इनके बीच में आपको distance नहीं पता को हूँ और हमें direction भी है, इसमें ज़्यादा कुछ पता नहीं है मतलब क्या आपके पास जैसे कि उसने बोला ना कि B कहां पर है वो, east में है क्यों से अब वो यहां भी हो सकता है B यहां भी हो सकता है B, कहीं भी हो सकता है और उसके साब से फिर M का जो distance है जो direction है वो भी तो change हो जाएगा ना इसका मतलब क्या है कि यहां से आप M और A के बीच में कोई भी relation find out नहीं कर सकते है कि वो कितनी दूरी पर है इसलिए मैं क्या बोल सकता हूँ कि यह आपके पास क्या जाएगा second sufficient ने answer को find out करने के लिए ठीक है, next question देखते है देखिए, okay next question में क्या given है उसम से बोला है कि in a group of five students जिनके नाम यहाँ पर देऊ है how many of them are heavier than D okay, D से heavier कितने हमें यह चीज़ बता करने है, मतलब क्या हमें D की position को तो fix करना है किसी तरीके से, चीक है, first में देखते है क्या given है, one two, three, four, five fine, उसम से बोला कि at least two students are lighter than C, okay, कम से कम दो student है, जो की lighter है, C से माल लेते हैं, यह आपके पास heaviest है यह आपके पास lightest है, इस direction में weight increase हो रहा है, तो कम से कम दो student lighter है मतलब क्या, C आपके पास इन तीनों में से कहीं भी हो सकता है, ठीक है उसके बाद, E is not the second heaviest student अच्छा, E second heaviest नहीं मतलब क्या, E आपके पास यहां नहीं आ सकता उसने हम से यह चीज़ बोली है, ठीक है, उसके बाद A is not heavier than B, अच्छा, A heavier नहीं है, इसका लाद A lighter होगा किस से, B से ठीक है, इसके आपके बाद, the weight of at least one student lies between the weight of A and D, अच्छा, कम से कम 8 student है, A और D के बीच में उसने हम से यह चीज़ बोली है ठीक है, तो यहां से मुझे आपके इक बाद दाती है, हमें क्या करना है हमें बस D की position से मतलब है हमें D की position को fix करना है D को यहां पर put कर लिए, माल लेता हूँ हमें, ठीक है, फिर A को में चाहूँ तो यहां पर put कर लेता हूँ B को में यहां पर put कर लेता हूँ C को में यहां पर put कर लेता हूँ E को में यहां पर put कर लेता हूँ ठीक है, मैंने इसी तरीके से random ली लिख लिया अब इसी में थोड़ा से changes करते है माल लेते हैं कि D आपका यहाँ पर है fine B आपका यहाँ पर है C आपका यहाँ पर है A आपका यहाँ पर है E आपका यहाँ पर है यह भी condition है put कर सकता हूँ न ठीक है इस case में भी अगर मैं देखूँ तो आपके पास D की position fixed नहीं है दोनोगी condition आपके पास true हो रही है और इसमें कहा है D की position fixed नहीं है इसका हम लोगा है सिर्फ first से तो मैं answer को find out कर नहीं सकता हूँ ठीक है अच्छा second से ठीकते हैं देखिए second में क्या given है वोई 5 student है आपके पास उसने कहला है कि B who is not heaviest student B जो की heaviest नहीं मतलब B यहां पर नहीं आएगा ठीक है is heavier than E B heavier है किससे E से and weight of at least one person lies between B and E और एक student पढ़ता है इन दोनों के बीच में कम से कम ठीक है minimum एक student तो हम बताना है तो यहां पर भी अगर मैं ऐसी randomly पहले value को put करके देखता हूँ ठीक है D को में fix कराना है न तो माल लेते कि B आपका यहां पर है ठीक है तो E कहां हो सकता है E यहां पर हो सकता है fine फिर अगर मैं अब यहां पर तो A, C, D को कहीं पर भी put कराना चाहूँ मैं कहीं भी put करा सकता हूँ सिर्फ सेकंड से तो हमें कुछ पता ही नहीं चलेगा न ठीक है इसका लगा किस सिर्फ सेकंड से भी हम आंसर को find out नहीं कर सकते हैं अचा इन दोनों को अगर मैं जोड कर देखता हूं तब क्या मैं पता कर सकता हूं कुछ देखिए अगर हम put करना चाहें किसको हमें यह मालू है कि B आपका यहां पर नहीं सकता तो B अगर आपका यहां पर है in that case आप E को कहां पर put कर रहा है मान लिए E आपका यहां पर है ठीक है तो A आपका कहा होगा A आपका हमने माल लिए यहाँ पर है fine C आप यहाँ पर put करा रहा सकते हैं D आप यहाँ पर put करा सकते हैं conditions हमारे पास अब भी सारी satisfy हो रही है ठीक है न देख लीजे B और E के बीच में कम से कम एक person है ठीक है A और D के बीच में कम से कम एक person है ठीक है A lighter है किससे B से ये भी ठीक है अब मैं अगर इसमें थोड़ा सा भी change करता हूँ माल लेते हैं कि B अपका यहाँ पर है चीक है D को यहाँ पर put करते है C को यहाँ पर put करते है E को यहाँ पर put करते है और A को यहाँ पर put करते है ओके यहां से अगर मैं देखू तो A lighter है B से ठीक है A और D के बीच में एक परसने कम से कम ठीक है और E और B के बीच में एक परसने कम से कम ठीक है यह भी जी समर्फरस क्या है condition satisfy हो रही है मतलब यहां से भी अगर मैं देखू तो D की position को मैं fix नहीं कर पा रहा हूँ इसका मतलब क्या है उससे heavier कितने मैं यह चीज find out नहीं कर सकता हूँ तो first or second दोनों को भी जोड कर मैं answer को नहीं निकाल पाऊँगा ठीक है समझ मैं है ना clear हुआ next question देखते है किया है ओके next question क्या given है उसने हम से बोला है कि among PQRSTU who is second to the left of Q okay all are sitting around a circular table facing the center अच्छा उसने वाला कि इन सम्में से हमें यह बताना है कि second to the left of Q कौन पर होगा अगर इस सब कहां देख रहे हैं center की तरफ देख रहे हैं ठीक है first में क्या given है उसने हम से बोला है कि T is immediate neighbor of Q and R okay T कहा है immediate neighbor है Q और R का इसकी एक और possibility बन सकती है T is immediate neighbor of Q and R fine उसके बाद U is second to the left of P U का पर है second to the left of P मतलब आप P को यहां पर put करा सकते है तो second to the left इसके U जहां पर होजाएगा P को आप यहां पर put करा सकते है second to the left इसका U यहां पर होजाएगा चीक है उसके बज़ा कि S S को आप यहां पर put कर सकते है अब अगर मैं देख उसने के वाला था कि who is second to the left of Q second to the left of Q यहां पर क्या है R है यहां पर क्या है S है दोर में अलग-अलग है ना इसके वाला क्या है कि सिर्फ फर्स से तो मैं आंसर को find out नहीं कर सकता हूँ सेकंड से चेक करते हैं उसने कहला कि S sits opposite T तो यहाँ पर भी हम बना लेते हैं उसने बोला S sits opposite to T and is immediate neighbor of U and P और हो immediate neighbor है U और P का मतलब एक possibility यह बन सकती है और एक और possibility यहाँ पर हम बना सकते हैं क्या कि S T U P ठीक है उसके वाद R is third to the left of P R का पर है third to the left of P मतलब R आ जागा यहाँ पर और R आ जागा यहाँ पर अब चाहे का Q को मैं यहाँ पर put कर सकता हूँ या फिर मैं यहाँ पर put कर सकता हूँ अगर मैं यहाँ पर देखे तो second to the left of Q S है second to the left of Q R है दोनों में क्या आपके पास percentage है ना तो यहाँ से भी सिर्फ second से भी मैं answer को find out नहीं कर सकता हूँ लेकिन अगर मैं first or second दोनों को जोडता हूँ in that case क्या मैं S की answer को find out कर सकता हूँ देखे उसने हमसे क्या बोलता के U is second to the left of P U का पर है second to the left of P है तो यह तो आपके पास गलत हो गया ठीक है यह आपके पास सही रह रहा है इसमें और conditions को चेक कर लेते हैं देखे टी इमिटेट नेवर अफ Q और R टीमिटेट नेवर है Q और R का ठीक है यह चीज़ सही है उसके बाद S is opposite to T यह भी चीज़ सही है फिर N is immediate neighbor of U and P यह भी सही है और R is third to the left of P यह भी सही है आपके बास है ठीक है इस condition की अगर मैं बात करूँ तो उसने हम से गावादा कि R is third to the left of P यह गलत हो जागा यहाँ पर इसको अगर चेक करता हूँ तो देखिए R is third to the left of P यह चीज़ सही है उसके बाद S is opposite to T यह भी सही है N is immediate neighbor of U and P यह भी सही है उसके बाद देखूँ तो U is second to the left of P U is second to the left of P यह भी सही है T is immediate neighbor of Q and R यह भी सही है आपके पास ठीक है तो यहाँ से भी अगर मैं देखिए तो second to the left of Q क्या है आपके पास S है यहाँ से भी S है तो दोनों से हमारे पास पाता चल रहा है इसका वाला क्या है कि first or second अगर मैं दोनों को जोडता हूँ इन देखिसमिस की answer को find out कर सकता हूँ ठीक है So I hope आपको समझ में आगा next question देखते देखिए Okay next question क्या कि विने उसके वाला है कि in a five floor building on which floor does विने लिफ्स Okay 5 floor की building है हमें पताना है कि विने कहां पर रहता है तो देखिए आपके पास 1, 2, 3, 4, 5 5 floors है ठीक है उसने वाला कि विने लिफ्स exactly above Rahul's flat whose flat is exactly above Vijay's flat अचा उसने वाला कि विने का flat exactly उपर है first से हमें ये चीज़ पता है Rahul के flat से ठीक है और उसका flat किसके उपर है Vijay के flat से ठीक है तो यहां पर अगर देखू तो इनको में कहीं पर भी पूट करा सकता हूं इसलिए अभी तो कुछ हम confirm बोल नहीं सकते है ठीक सेकंड से चेक करते हैं देखिए उसने काला कि सुरेश लिफ्स on top floor सुरेश कापर है top floor पर है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है मनीश लिफ्स exactly above विनेस flat मनीश कापर है exactly above विनेस flat fine विजे लिफ्स on first floor विजे कापर है first floor पर है तो सिर्फ इस से अगर मैं देखू तो भी मैं पता नहीं कर सकता हूँ लिकिन अगर मैं क्या first or third को अगर जोडता हूँ in that case क्या मैं पता कर पाऊंगो देखिए हमें यहां से विजे का confirm होजगा विजे कापर है first floor पर है तो इसके हिसाब से राहूल यहां पर और फिर विने यहां पर आजाएगा इसका मतलब कहाए कि first or third से तो आपके पास answer आ रहा है first or second से आ सकता है क्या यहां से कर मैं देखू तो आप बस सुरेश को put करा सकते हैं तो टॉप पर है लेकिन यह कहाँ पर है यह चीज़ आप यहां पर भी put करा सकते हैं और यहां पर भी put करा सकते हैं इसका अलगा है first or second से भी नहीं आएगा second or third को देखते हो तो आप सुरेश को यहां पर put करा सकते हैं विजे को यहां पर put करा सकते हैं लेकिन विने और मनीश यहां पर भी आ सकते हैं, यहां पर भी आ सकते हैं, तो विने की एक position कोई भी fix नहीं होगी ना, इस वए से second और third से भी answer नहींगा, तो इसका right answer गहाँ जाएगा, first और third is the right answer, ठीक है, I hope, जितने भी आएद हमने questions किये, वो आपको समझ में आए होंगे, thank you so much, अब भी कुछ questions आपको देखता हूं करने के लिए, तो उनको एक बार try करिएगा, okay, so यह question है, इसको try करिएगा, यह question है, इसको भी try करिएगा, ठीक है, next video हम लोग discuss करेंगे, thank you so much.